हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम एक ऐसी लड़की की कहानी देखेंगे, जो दुनिया के सबसे अनलगी लड़की है, लेकिन फिर उसका सामना एक मैजिकल कैट से होता है, और इससे उसकी लाइफ पूरी तरहा बदल जाती है, तो चलिए देखते हैं उसकी अमेजिंग स्टोरी को तो मूवी की शुरू में हम सैम को देखते हैं, जो अपनी फ्रेंड हेजल के साथ वीडियोज बना रही है, और पता चलता है कि वो दोनों यहाँ एक और्फिनेज में रहती हैं, तब ही अचानक उनका सारा सेटप तूट जाता है, और हेजल कहती है कि तुम्हारी किसमत तो सच में बहुत खराब है, और हमें तुम्हारे लिए गुड़ लग डूनना होगा, फिर वो अपने एक ट्टे की ओवे कुछ लखी आइटम्स उसे दिखाती है, और बताती है कि अब मुझे बस एक लखी कोईन की जरूरत है, और फिर कोई नो कोई मुझे अड़ोग जरूर कर लेगा, सैम उसे विश्वास दिलाती है कि वो उसके लिए कोईन जरूर टून लाएगी और इससे उसका गुड़ लख और बढ़ जाएगा, तब ही उनकी वोडन वहां आती है और बताती है कि इव नाम की सोशल वर्कर सैम को लेने आई है, हेजल ये सुनकर उदास हो जा से तुम्हें मूव करना होगा, वो उसे फ्राइडे वाले दिन वीजिटिंग आर्स में आने को कहती है, क्योंकि हेजल की फोस्टर फैमली भी उसी दिन आ रही है, और सैम को भी उसकी बात माननी परती है, फिर वो हेजल से प्रॉमिस करती है कि फ्राइडे को मैं तुमसे मि रह पाई, और तब से काफी सारी फैमली से उसे रिजेट कर चुकी है, इव उससे आगे के प्लैन के बारे में पूछती है, और सैम बताती है कि उसने एक स्टोर में अपने लिए जोब ढून ली है, और कल सुबा उसे जोइन करना है, आगे सैम अपने अपार्टमेंट की च पहुँच जाती है, वहाँ वो अपने बोस मार्वीन से मिलती है, जिसे लगता है कि सैम उसके स्टोर के लिए बेस्ट चोईज है, लेकिन जल्दी ही उसका ये भ्रम तूट जाता है, और वो देखता है कि सैम ने तो स्टोर में तबाही मचा दी है, तंग आकर वो सैम को बा जाती है कि संडे को एक नई फैमली आने वाली है, फिर सैम हेजल से मिलती है, जो एटोप ना होने के कारण बहुत दुखी है, और सैम उसे यकीन दिलाती है कि जल्दी उसे एक अच्छी सी फैमली मिल जाएगी, लेकिन हेजल को लगता है कि उसका गुडला कहीं रुका और वो सैम से उस लगी कोईन को जल्दी से डूनने को कहती है, आगे हम सैम को एक सैंडविच खाते वे देखते हैं, और तब ही एक ब्लैक कैट कहीं से आकर उसके पास बैट जाती है, सैम भूका समझकर सैंडविच का एक टुकड़ा उसे देती है, और कहती है कि काश मेरी लाइफ भी तुम्हारी तरह टेंशन फ्री हो सकती, लेकिन मेरा बैड लगतो मुझसे भी दो कदम आगे चलता है, और शायद इसका साया हेजल पर भी पड़ गया है, तब ही वो कैट वहाँ से उठकर भाग जाती है, और सैम देखती है कि नीचे जमीन पर एक कोईन पड़ रहा है, तब ही उसकी पोकिट से वो कोईन निकल कर गिरता है, जिस पर अजीब से डिजाइन बने हुए हैं, और उसे लगता है कि शायद ये कोई लखी कोईन है, वो उसकोईन को टेस्ट करके देखती है, और उसे कनफर्म हो जाता है कि ये सच में एक लखी कोईन है, फिर अनाथ हाले में वोडन को कॉल करती है, और बताती है कि शाम को में हेजल को एक सर्प्राइज देने वाली हूँ, स्टोर में भी उसका दिन बहुत अच्छा जाता है, और मार्विन को यकीन नहीं होता कि एक ही दिन में वो इतनी एफिशेंट कैसे बन गई, लेकिन किसमत को शायद कुछ औरी मनजूर था, क्योंकि सैम गलती से उस कोईन को एक टोइलेट में गिरा देती है, और उसे निकानने के चकर में वो फलश हो जाता है, शाम को सैम उसी ब्लैक कैट से मिलती है, और उसे बताती है कि कैसे कल उसे यहां से एक लगी कोईन मिला था, लेकिन उसन कोलर पर भी कोईन जैसा डिजाइन बना हुआ है, और वो समझ जाती है कि वो कोईन इसी कैट ने मुझे दिया था, वो कैट से वैसा ही एक और कोईन देने को कहती है, लेकिन देखती है कि कैट तो उससे डर कर भाग रही है, वो भी उसका पीछा करती है, लेकिन बहुत कोश करने पर भी कैट उसके हाथ नहीं आती और इससे सैम उदास हो जाती है तब ही उसे कुछ हावास सुनाई देती है और वो देखती है कि पीछे गली में वो कैट बैठी हुई है जो एक पोटल खोल कर उसमें कूच जाती है सैम को ये सब थोड़ा अजीब लगता है लेकिन कोई सैम लेने के चक्कर में वो भी उसके पीछे उस पोटल में चली जाती है और वो उसे एक दूसरी दुनिया में ले आता है कैट उसे वहाँ देखकर डर जाती है और कहती है कि एक इनसान को यहाँ नहीं आना चाहिए था सैम कहती है कि अगर ऐसा है तो मैं यहाँ से चली तब ही कुछ हावाज सुनकर वो सैम को छुपने को कहता है और वो देखती है कि तो लेपरिकोंस वहाँ उससे मिलने आये हैं पता चलता है कि इस कैट का नाम बोब है और जो कोईन सैम ने गुमाया था वो ये कैट सबने ट्रेवल के लिए यूज करती हैं और बिना इसके बॉ बोब से कहती है कि क्यों न हम अंदर जाकर एक और कोईन ले आएं जिससे हेजल के साथ साथ तुम्हारी भी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी बोब भी कुछ सोच कर उसकी बात मान जाता है और सैम कहती है कि फिलाल अंदर जाने के लिए तुम मेरे बटन का यूज कर सकते हो आगे उनका सामना एक कैप्टन नाम के लेपरिकोन से होता है जो यहां की सिक्योर्टी हैट है लेकिन उस बटन की मदद से बोब और सैम उससे बच निकलते हैं फिर बोब उसे लेपरिकोन की लोकर रूम में ले आता है और बताता है कि ये मेरे दोस जैरी का लोकर है जिसकी जो अपिसवक कोईन डिपो में है सैम वो कपड़े पहन कर एक लेपरिकोन बन जाती है और बोब सब को बताता है कि ये लेट्विया नाम के एक मैजिकल कंट्री से आई है जहां के लेपरिकोन्स बहुत बड़े होते हैं आगे वो जैरी से मिलने उस कोईन डिपो में आते हैं जो سैम के साइस को देखकर बहुत इंप्रेस होता है और तब भोबु से कहता है कि सैम कोईन डिपो का एक टूर करना चाती है जैरी इसके लिए तयार हो जाता है और बताता है कि आज हम coins को polish करने वाले हैं और तुम भी इसमें हमारी मदद कर सकती हो सैम वहाँ उन coins को चुराने की कोशिश करती है लेकिन देखती है कि एक sucking machine उन्हें खीच कर ऊपर ले जाती है और तब ही उसके हाथ में अपना खुद का button आ जाता है जल्दी ही सैम के bad luck से वहाँ गडबड हो जाती है और वो button भी उससे छूट कर उस machine में चला जाता है लेप्टिकोंस building को खाली करा लेते हैं और भोब सैम को बताता है कि अब कैप्टन को button के बारे में पता चल जाएगा और हमें कोईन को भूल कर यहां से निकल जाना चाहिए तब ही उनसे मिलने जैरी वहाँ आता है और सैम उसे सारी सच्चाई बता देती है कि कैसे वो यहाँ कोईन चुराने आये थे जैरी यह सुनकर घबरा जाता है और कहता है कि कैप्टन इसके लिए दुमें बैड लग सिटी में बेज देगी जो गुड लग सिटी के ठीक नीचे बनी हुई है फिर वो उने एक बनी ड्रोन के बारे में बताता है जो किसी भी खोएवे कोईन को ढूंड सकता है लेकिन उसे चलाने के लिए लग क्रिस्टल की जरूरत पड़ेगी फिर वो सब उस लग क्रिस्टल को लेने जाते हैं जिसे बनाने वाले कुछ पिक फॉर्मेन है और सैम वहाँ एक बड़े से ड्रेगन को देखती है जैरी बताता है कि ये गुड लग सिटी की मेयर बेब है और इसके पास ऐसी पावर्स है जिससे ये बैड लग को कहीं से भी स्मेल कर सकती है आगे हम उन पिक्स को वो क्रिस्टल बनाते वे देखते हैं और वो उसमें से एक को चुरा लेते हैं फिर जैरी उने कंट्रोल रूम में जाने को कहता है और खुद उस बनी ड्रोन को एक्टिवेट करने जाता है इधर बोब सैम को रेंडोमाइजर मशीन दि देखते हैं जो पोडल से निकल कर सिटी के सीवर प्लांट में जा पहुचता है और वहां उस कोईन को डून लेता है तब ही वो स्क्रीन पर कैप्टन को देखते हैं जिसे बटन की सच्चाई का पता चल जाता है और वो कहती है कि जल्दी ही मैं उस चोर को डून इधर ड्रोन पैनी लेकर वापस आ जाता है लेकिन इससे पहले कि जैरी उसे पकड़ पाए वैक्यूम उसे खीचकर बैट लग सिटी में ले जाता है तब जैरी उन्हें बताता है कि ड्रोन पहले सोटिंग फैसिलिटी में जाएगा जो बैट लग और गुड लग सिटी के बिल्कुल अलग है, वहाँ एक एक्सिडेंट से वो दोनों अलग हो जाते हैं और बोब सैम को सोर्टिंग फैसिलिटी में आने का रास्ता बताता है, जो टावर नमबर 13 से होकर निकलेगा और खहता है कि मैं वहाँ तुम्हारा इंतिजार करूँगा, सैम देखती है यहाँ तो हर तरफ मॉंस्टर भरे हुए है और उनसे बचते वे वो एक रूम में छुप जाती है, जहाँ एक बोक्स में कुछ गुर्लग क्रिस्टल्स रखे हुए है वहाँ से निकल कर वो बैटलग सीटी में आती है, और थोड़ी प्रोब्लम का सामना करने के बाद, फाइनली उस टौबर तेरा तक पहुच जाती है यहाँ उसे बोक का बताया वो सीक्रेट रास्ता नजर आता है, और उससे होते वे वो सोर्टिंग फैसिलिटी में आ जाती है जहाँ बोब दूसी तरफ उसका बेट कर रहा है यहाँ उनका सामना जैफ नाम के एक यूनिकोन से होता है जो नेचर वाइस बहुत फ्रेंडली है और उसका काम है अपनी मशीन से बैडलग को रेंडोमाईजर में भेजना यहाँ यह भी पता चलता है कि जैफ बेब का पुराना प्रेमी है लेकिन अब वो दोनों एक दूसे से कभी नहीं मिलते क्योंकि बेब को बैडलग बिल्कुल पसंद नहीं है फिर जैफ उन्हें उनका ड्रोन वापस करता है लेकिन बताता है कि कोईन को तो मैंने कोईन डिपो में भेज दिया है ताकि उसकी अच्छे से सफाई हो सके बोग को लगता है कि अब उन्हें कैप्टन से कोई नहीं बचा सकता और तब सैम उसे अपना आइडिया बताती है कि वो बैड लग क्रिस्टल लेकर बेब से मिलने जाएगी और हो सकता है कि वो मदद करने के लिए उसे एक लगी कोईन दे दे बेब भी सनोखी लेपरिकोन को देखकर बहुत इंप्रेस होती है लेकिन देखती है कि उसके पैर में तो एक बैड लग क्रिस्टल चिप का हुआ है जिसका असर काफी दिन तक रहता है सैम भी अनलखी होने की एक्टिंग करती है और जैसा कि उसने सोचा था वेब उसे अपना एक लगी कोईन देती है और कहती है कि ये तुम्हारे बैड लग को खत्म कर देगा सैम उसे लेकर वापस भॉब के पास आती है लेकिन देखती है कि कैप्टन ने उसे पकड़ लिया है और वो उसे बैड लग सिटी में ट्रांसफर करने वाली है सैम तुरन जाकर उसे रोक लेती है और वो कोईन देखर कहती है कि बोब ने गलती से इसे गिरा दिया था कैप्टन को बोब को छोड़ना पड़ता है और बोब सैम से पूछता है कि ये कोईन तो तुम हैजल को देना चाहती थी तब सैम कहती है कि तुम्हें फसाकर मैं हेजल की मदद नहीं करना चाहती और वैसे भी मेरे पास एक ऐसा प्लैन है जिसमें हमें कोईन की जरूरत ही नहीं पड़ेगी फिर वो बोब को लेकर जैव की बैडलक मशीन के पास आती है और कहती है कि अगर मैं इसे ही बंद कर दूँ तो दुनिया में बैडलक जाना बंद हो जाएगा और हमारी सारी प्रॉब्लम्स भी सॉल्व हो जाएंगी जैव से चुपते वे वो उसकी मशीन को बंद कर देते हैं और देखते हैं कि दुनिया में अब बस गुडलक ही जा रहा है फिर वादे के मुताबिक सैम वहां से वापस जाने लगती है लेकिन पता चलता है कि वैक्यूम से बैडलक क्लीक हो रहा है इधर जैव भी अपनी मशीन को देख लेता है और भाग कर उसे स्टार्ट करने जाता है बोब और सैम उस रेंडमाइजर को चेक करने आते हैं और तभी एक तेज़ प्रेशर के साथ बैडलक पूरे गूडलक सिटी में फैल जाता है इससे वहां के सारी फैसिलिटिस नश्ट हो जाती है और सप्लाइ लाइन से सिरफ बैडलक दुनिया में जाने लगता है इसका असर हेजल की किस्मत पर भी पड़ता है और वो देखते हैं कि उसकी फोस्टर फैमिली आज भी नहीं आई बेब भी सिट्वेशन को चेक करने आती है और देखती है कि रेंडमाइजर के दोनों स्टोन नश्ट हो गए है और इससे लग की सप्लाइ लाइन पूरी तरह से बंद हो गई है यहाँ बेब को सैम की सच्चाई का भी पता चलता है और वो कहती है कि देखो तुमारी गलती ने क्या कर दिया और अब दुनिया में गुड लग और बैड लग नाम की कोई चीज नहीं है कैप्टेन और जैरी भी बॉब से बहुत डिसेपॉइंट होते है और वो सैम से कहता है कि यह सब मेरी ही गलती है और मुझे तुमें पहले ही वापस बेच देना चाहिए था सैम इसे ठीक करने का तरीका पूछती है लेकिन बॉब कहता है कि बिना स्टोन के रेंडोमाइजर चालू नहीं हो सकता और स्टोन्स बनाने के लिए हमें क्रिस्टल की जरूरत पड़ेगी ये सुनकर सैम को कुछ याद आता है और वो बताती है कि उसने बैड लग सिटी में कुछ गुड लग क्रिस्टल देखे थे और वो उसे लेने वापस नीचे जाते हैं सैम उन्हें उस रूम तक लेकर आती है और पता चलता है कि ये तो एक मॉंस्टर बार है जिसका मालिक रूटी नाम की एक जाइंट रूट है और वो और बोब एक दूसरे को पहले से जानते हैं सैम रूटी को उपर हुई प्रॉबलम के बारे में बताती है और कहती है कि हम यहाँ कुछ गुड लग क्रिस्टल लेने आए हैं तब रूटी उन्हें एक जार दिखाता है जिसे गुड लग के लिए उसने अपने गेम मशीन में लगाया हुआ था और कहता है कि इसे तुम अपने साथ ले जा सकते हो और जैसे ही रेंडोमाईजर ठीक हो जाएगा मैं इने फिट से ही कठा कर लूँगा सैम उसे कुछ बैड लग क्रिस्टल भी मांगती है और उन्हें लेकर वो बेब के पास आ जाते हैं और हम देखते हैं कि जैफ भी उनके साथ आया है बेब जैफ को दुबारा देखकर बहुत खुश होती है और तब वो उसे वो जार दिखाते हैं जैफ बेब से कहता है कि तुमारी आगी इन क्रिस्टल को स्टॉन में बदल सकती है और बेब भी ऐसा करने में बिल्कुल देर नहीं करती जल्दी ही वो क्रिस्टल स्टॉन में बदल जाते हैं फिर वो स्टोन्स को उस मशीन पर लगाने लगती है लेकिन सैम कहती है कि मैं उसे ऐसा नहीं करने दूंगी। वो बैड लग सिटी की उल्टी ग्रैविटी का फायता उठाती है और बेप से पहले मशीन के दूसरे होल तक पहुँच जाती है। वो कहती है कि दुनिया को गुड लग के सासा बैड लग की भी जरूरत है और ये दोनों मिलकर ही इस बैलेंस को बना सकते हैं। लेकिन बेप का मानना है कि बैड लग हमेशा चीजों को बिगानने का काम करता है और गुड लग सिटी का ये हाल भी उसी की वज़ा से हुआ है। तब सैम उसे बताती है कि यहाँ जो कुछ हुआ वो सब मेरी गलती है और बैड लग मोंस्टर्स तो असल में तुमारी मदद करने आए हैं। फिर वो बैड को जेफ की याद दिलाती है कि कैसे वो हमेशा से उसे बहुत प्यार करता है और बैड भी उसकी बास समझ जाती है। और रूटी को वो गुड लग स्टोन गिफ्ट करते हैं। बेप भी उनसे अपनी सारी दुश्मनी बुला देती है और हम लोग मिलकर उन्हें पार्टी करते वे देखते हैं। कैप्टेन बॉब से वापस जोग पर आने को कहती है लेकिन उसने तो कुछ औरी सोच रखा था और वो कहता है कि अपसे मैं सैम की फैमली बन कर रहना चाहता हूं और सैम ये सुनकर उसे गले से लगा लेती है। आगे का सीन एक साल बात का है जहां सैम ने अपने बैड लग को एकसेप्ट कर लिया है और फिर वो बॉब को लेकर हेजल से मिलने जाती है। एंड सीन में हम उन तीनों को मस्ती करते वे देखते हैं और इसी के साथ हमारी ये मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों अगर आपको इन मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्यू।